अमृता के इमरोज़ से सात सवाल। बाय amritapritam। अमृता इमरोज़ का नाम आते ही या तो प्रेम तिकोनों के कोण नपने लगते हैं या फिर एक में खुद को भुला चुका कोई दूसरा एक याद आने लगता है। दो पर एक की छाया हमेशा रहती है। लेकिन किताब सात सवाल के विभिन्न साक्षात्कारों में से अमृता द्वारा लिया गया इमरोज़ का यह साक्षात्कार उन दोनों को एक-एक करके दिखाता है, खास तौर से इमरोज़ को। जिंदगी में कला की अहमियत और धर्म का हस्तक्षेप दोनों पर अमृता के कुछ सवाल और इमरोज़ के वैसी ही तासीर वाले जवाब, जिस तासीर के लिए उनका प्रेम जाना जाता है। इमरोज़ से सात सवाल। एक, जिंदगी और कला आप दो अलग-अलग हकीकतें समझते हैं या एक? इमरोज़, मेरी नज़र में आज की मिट्टी में चिंतन के बीज डालकर उसे कल के सूरज की धूप लगवा सकना कला है। दूसरे लफ्जों में जिंदगी एक बिंदु है और कला उस बिंदु का विस्तार। यह सवाल ही पैदा नहीं होता कि जिंदगी और कला दो अलग-अलग हकीकतें होती हैं। जिंदगी एक धरती है और कला धरती की उर्वरता। यह भी कह सकता हूँ कि जिंदगी पानी है और कला उसकी रवानी, उसका प्रवाह। हमारे प्राचीन दर्शन के अनुसार जो शिव शक्ति की कल्पना है, वही मेरी नज़र में जिंदगी और कला की कल्पना है। जिंदगी आँख और कला उसकी नज़र और नुक्तानज़र। मैं तो इंसान की ज़ात भी उसके कर्म और कसब के मुताबिक समझता हूँ। मेरी नज़र में एक चित्रकार की ज़ात उसके रंग होती है, एक शायर या अदीब की ज़ात उसके अक्षर और एक संगीतकार की ज़ात उसके स्वर। इस तरह अगर हर व्यक्ति का कसब उसकी ज़ात हो जाए तो कसब का ईमान उसका मजहब हो जाएगा। दो, कला और क्राफ्ट की तशरीह करेंगे? इमरोज़, मेरी नज़र में एहसास की अमीरी वह दूध है जिसमें सिर्फ तलैयुल का जामन लगता है। इसी तलैयुल का नाम कला है और उसे बिलोने का कर्म एक क्राफ्ट है। बड़ा अहम कर्म, लेकिन कला के जामन के बिना अर्थहीन। कई प्राचीन चित्र ऐसे हैं जिन पर किसी मुगल बादशाह का नाम भी लिखा जा सकता है, किसी बहादुर राजपूत का भी और किसी जाहोजलाल वाले गुरु पीर का भी। इसीलिए कि चित्रकारों ने उन चित्रों में तलैयुल का चित्रण नहीं किया, सिर्फ श्रद्धा का श्रृंगार किया है। ऐसे चित्र वर्त के दस्तावेज भी नहीं बनते। तीन, कला में अचेत आरज़ू और चेतन जतन की क्या अहमियत है?
इमरोज़, अचेत आरज़ू एक बीज है और मन की मिट्टी की गुड़ाई करना, उस पर सुहागा फेरना, उसमें खाद डालना और बीज को बीजने के बाद उसे ठीक समय पर पानी देना, धूप दिलाना, फिर उस पौधे की छंटनी करना और आसपास उगी हुई खरपतवार को निकालना चेतन जतन है। चार जिंदगी का कोई ऐसा हादसा बताएँगे जिसने धर्म और समाज की या वर्त के इंसाफ की स्थापित कीमतों के सामने पहली बार कोई सवालिया निशान लगा दिया हो? इमरोज़, मैं तब करीब ग्यारह बरस का था। दादा दादी जीते थे। उनके पाँच बेटों में से सिर्फ सबसे बड़ा ब्याहा हुआ था, मेरा बाप, और सब कुंवारे थे। जमीन थोड़ी थी, जिससे दुखम सुखम सबका गुजारा कठिनाई से ही हो सकता था। ब्याहे हुए लड़के का भार औरों को रड़कने लगा तो दादी ने मालडंगर वाले अहाते में एक कोठरी डलवाकर बड़े बेटे को उसके टब्बर के साथ अलग कर दिया। घर में और अहाते में सिर्फ चार कदम की दूरी थी, वैसे दोनों आमने सामने थे। जब तक मेरी माँ जीवित रही, दोनों घरों के बीच का यह थोड़ा सा फासला जैसे कोसों का बना रहा। पर माँ मर गई और मेरी छोटी बहन जब कोई नौ बरस की थी, चूल्हे पर कच्ची पक्की रोटियाँ थापने लगी थी, तो दादी को बेमा के इन बालकों पर ममता आ गई। फिर वह कभी आते जाते बालक को बुलाकर रोटी का टुकड़ा देने लगी। दादा भी बालकों को लिहाफ में बिठाकर पुचकारने लगे। मेरे कुंवारे चाचाओं में से बड़ा चाचा सुंदर नंबरदार हो गया था और छोटे चाचा खेत जोतते थे। हमारे गाँव में जो आदमी ढंग से खेतों का काम नहीं करता, लेकिन ऊपर के काम करता है, उसे सब नंबरदार कहने लगते हैं। सो मेरा यह नंबरदार चाचा बस सानगी बजाता था और फिर मेरी लगी किसी ने न देखी वाली बात हो गई। सानगी वाले चाचा को गाँव के करालों की बेटी बंसों से इष्ट हो गया। मुझे याद है बंसों के घर में कोई नया कमरा बनाया जा रहा था, जहाँ घर वाले दिन भर गारा बनाते और ईंटें ढोते थे, और मेरा चाचा भी सानगी को भुलाकर बंसों के घर पर गारा बनाने बैठ गया। यह हीर निमाणी ईंटें ढोवे और रांझा ढोवे गारा वाली कोठरी नहीं बन रही थी, यह तो सयालों की भैंसें चराने वाली हालत थी।
बंसो ने अपनी माँ की चोरी से सुंदर चाचा के लिए कभी चूरी कूटी होगी या नहीं, मैं नहीं जानता। मुझे भी होनी की खबर तब हुई, जब सारे गांव को हुई कि एक रात घर का दरवाजा बंद करने के लिए बंसो बाहरी दहलीज के पास आई तो दहलीज को लांघकर बाहर ही आ गई, भीतर घर की ओर नहीं लौटी। और अगले सवेरे गांव में न बंसो थी, न सुंदर चाचा। बंसो के घर के लोग जट नहीं थे, कराल थे, जिन्हें शहरों में लोग अहलुवालिया कहते हैं। इसलिए घर को जो आग लगी थी उसका धुआं अंदर ही बंद करके मुंह सिए बंसो की तलाश में निकल गए। हमारा यह गांव चक नंबर छत्तीस, लायलपुर से बारह कोस पर था। बंसो के घर के लोग सीधे लायलपुर गए। वहां उन भटकते हुए लोगों को एक टैक्सी वाले ने खबर दी कि वह दोनों प्रेमियों को लायलपुर के दूसरे छोर पर बसे जड़ांवाला के निकट एक गांव में उतार कर आया था। सुरात मिल गया तो प्रेमी भी मिल गए। बंसो के घर वालों ने तब भी मुंह नहीं खोला, लेकिन लड़की को बांधकर घर ले आए और उसे पीछे वाली कोठरी में डाल दिया। सुंदर से उन्होंने कुछ नहीं कहा, नहीं तो जाने गर्म ताव कइयों से सिर उतर जाते। लेकिन टूटती को जग ने जान लिया था, इसलिए बंसो के घर वालों ने एक दिन बंसो को लायलपुर ले जाकर किसी दुहेजू बुढ़े के पल्ले बांध दिया। भट्टी पर कुछ दिन चर्चा पकती रही, लेकिन चिंगारियां दोनों पक्षों में से किसी के कपड़ों पर भी नहीं पड़ी। सिर्फ कुछ चिंगारियां थी जो गांव के लौंडेलारों ने चुन ली थी और वह कभी-कभी उनके होठों पर जल उठती थी। यह भी कह सकता हूं कि वह लौंडेलारे छोटे-छोटे किस्सागो थे, जिन्होंने बंसो और सुंदर को लेकर कुछ तुकें जोड़ ली थी, लेकिन जब वह अकेले-दुकेले होते थे, तभी मुंह खोलते थे, गांव में किसी के सामने मुंह से बात नहीं निकालते थे। मुझे सिर्फ एक ही बोल याद है, जो आपस में हंसी मजाक करते हुए वह लड़के गाया करते थे, मुझे सांगी बना ले सुंदर, कंधे से तेरे बजती रहूं। और एक और समय की बात याद है, जब गांव में हीर गाते हुए चेतू ने एक दिन खुद ही हीर की कलियों में एक कली जोड़ दी थी। डोली चढ़दियां बंसो ने चीक मारी, मैनू लै चल्ले सुंदरा लै चल्ले वे। तेरी भरी जवानी दा रब्ब राखा, असी बुढ़े दे वस विच पै चल्ले वे। और फिर एक दिन अचानक बाज टूट पड़े। किसी होनी का वहम गुमान भी नहीं था। गांव के नंबरदार से पानी के कारण लगती आ रही थी, लेकिन बात कहासुनी तक ही होती थी। कभी किसी ने दूसरे पक्ष को काटने मारने की बात मुंह से नहीं निकाली थी।
लेकिन एक शाम को नंबरदार के दोनों कड़ियल जवान भांजे बर्छियाँ लेकर चाचाओं के खेत में पहुँच गए। एक ललकार मारी और चाचाओं पर टूट पड़े। उस समय खेत में सिर्फ मेरा दादा था और एक चाचा। वह सानगी वाला सुंदर चाचा नहीं था। दादा ने अपनी लाठी से बर्छी का वार रोक लिया, लेकिन चाचा के सिर में बर्छी लग गई। उस समय चाचा ने एक बर्छी वाले को कमर से पकड़कर पटक दिया और उसी के हाथ की बर्छी छीनकर उसके पेट में घोंप दी। दादा गतके का खिलाड़ी था, इसलिए बर्छियों के वार रोकता रहा। दूसरे बर्छी वाले को भी दादा और चाचा ने गिराकर उसकी बर्छी उसी के पेट में घोंप दी। मिनटों में यह दो डतल हो गए तो गाँव पर थाना चढ़ आया। नंबरदार का खाता पीता घर था, इसलिए मेरे दादा, तीनों चाचा और मेरा बाप सब बाँध लिए गए। मुकदमा चला। मेरा बाप, सुंदर चाचा और छोटा चाचा मौके पर नहीं थे, इसलिए तीनों बरी हो गए, लेकिन दादा को और एक चाचा को फांसी की सजा सुना दी गई। अपील की गई तो चाचा की फांसी की सजा काले पानी की हो गई और दादा की मुल्तान जेल में चौदह बरस की। गाँव में बुझी हुई आग फिर सुलगने लगी। लोग अंदाजा लगाते थे कि करालों ने नंबरदार को पैसा चढ़ाया था, जिससे उन्होंने अपने हाथ बचा लिए, लेकिन जाटों के हाथ लहू से भिगोकर अपना बदला ले लिया। मैं आज तक नहीं जानता कि यह अंदाजा कितना सच है और कितना झूठ। मैंने सिर्फ बर्बाद होता घर देखा है और सुंदर चाचा की वह सानगी सुनी है जो आधी आधी रात तक बैनों की तरह बजा करती थी। पाँच, कला के आलोचकों का कर्म आपकी नज़र में क्या है? इमरोज, कला के फलों और फूलों का माली मैं सिर्फ कलाकार को मानता हूँ। कोई आलोचक उसका माली नहीं हो सकता, लेकिन वह एक अच्छा मौसम जरूर हो सकता है। यह एक उदास इतिहास है कि आलोचक एक अच्छा मौसम होने की जगह अक्सर फलों को ठोंग मारने वाला जंगली तोता हो जाता है और कई बार पत्तों को खाने वाला कीड़ा तक भी। छह, जिंदगी में आपने कभी कलयुग की घड़ी देखी है या सतयुग की? इमरोज, अपनी मनचाही औरत के साथ 20 साल जी लेना मेरे लिए सतयुग है। और 1960 में जब मैंने अपने मन की दुविधा के कारण उसी औरत को स्वीकार करके भी स्वीकार नहीं किया था, तो वह मेरे लिए कलयुग की घड़ी थी।
सात, हमारे देश के सात पवित्र स्थान सात पुरियाँ कहे जाते हैं, अयोध्या, मथुरा, माया, काशी, कांची, अवंती और द्वारावती। यह सातवीं पुरी द्वारावती समुद्र के किनारे पर हुआ करती थी, जो कृष्ण के देह त्यागने के बाद सातवें दिन समुद्र में अलोप हो गई थी। अब यूँ तो वह द्वारिका के नाम से दूसरी जगह बस गई है, लेकिन अपने मूल स्थान से अलोप हो चुकी है। मेरा सातवां सवाल आपके मन के समुद्र में अलोप हो गई पुरी जैसा है, जिसकी खोज आपको खुद करनी है और उसका इतिहास खुद ढूंढना है। इमरोज, यहाँ मैं कलेक्टिव मन की बात करना चाहता हूँ। इस मन के समुद्र में जो पुरी अलोप हो गई है, वह इंसान के धर्म की पुरी है। वह द्वारावती अब अनेक धर्मस्थानों के नाम पर जगह-जगह बस गई है, लेकिन किसी स्थान पर भी धर्म की आत्मा नहीं बस सकी। आत्मा समुद्र में अलोप हो गई है। स्थानों की स्थापना अंधी श्रद्धा के कारण हुई है, आँखों वाले विश्वास के कारण नहीं। धर्म कभी आँखों की बलि नहीं माँगता।